नेक्खम्मा यानी त्याग। तथागत बुद्ध के संदेश के कितनी बड़ी विशिष्टता है कि कोई कितना भी जमा कर ले, लूटपाट मचा ले या संचित करता रहे, अंततः वह सब कुछ खो देगा, सब कुछ उसके हाथ से निकल जाएगा और वह अथाह दुख भोगेगा। वहीं पर सब कुछ त्यागने वाला, सब कुछ छोड़ने वाला अंततः ब्रह्म विहार या शून्यता विहार को प्राप्त हो विहरता है और सभी प्रकार के दुखों से मुक्त हो जाता है। वास्तव में तथागत बुद्ध के संदेशों में त्याग के मूल को समझें तो यह जो हमें जमा करने की प्रवृत्ति है कि धन को जमा करना है, कि यह खरीदना है, कि वह खरीदना है, उसको पाना है, इस प्रकार के भ्रमों में पड़ा व्यक्ति वास्तव में उपयोग क्या करता है और जिसका वह उपयोग करता है वह क्या होता है? तो वह है केवल भोजन और शरीर की सुरक्षा करने के लिए ढकने वाला वस्त्र। और वास्तव में यही वास्तविकता है कि हर कोई जो केवल भोजन करता है और वह वस्त्र जो शरीर पर लपेटता है, केवल यही उसके उपयोग में आते हैं। बाकी की वस्तुएं तो अनुपयोगी संचित करने वाली हैं। सोना चांदी को का इकट्ठा करके इन्हें खाया जा सकता है, तो इसका उत्तर है नहीं। तो अंततः वास्तविक उपयोग केवल भोजन और शरीर को ढकने का वस्त्र, इन्हें छोड़कर बाकी सभी वस्तुओं का त्याग कर देना चाहिए। और तथागत बुद्ध के संदेशों में यदि सारांश में समझें कि किनका त्याग करना है तो वे दो विषय, जिसमें से पहला है संसारिक वस्तुओं का त्याग और दूसरा है मानसिक चित्त मलों का त्याग। और इसी संसारिक वस्तुओं के त्याग के संदर्भ में तथागत बुद्ध संयुक्त निकाय के गामिणी संयुक्त में कहते हैं कि बुद्ध ने मणिचूलक ग्रामीणी को स्पष्ट किया कि मैं किसी सूरत में शाक्य पुत्रीय श्रमणों द्वारा सोना चांदी स्वीकार किए जाने का उपदेश नहीं देता। श्रमण शाक्य पुत्र तो यह सब कुछ त्याग चुके हैं। तो सोना चांदी धन इनका संचय करना और फिर इनकी रखवाली करना हमारे मन को इनसे बाँध देता है। और फिर यह बंधा हुआ मन व्यथित होता है, दुखी होता है, शोक मनाता है। सबसे पहले तो वह धन की चाह में बेचैन होता है और यदि धन आया तो उसकी सुरक्षा में छटपटाता है। और जब फिर यह धन चला जाता है तब वह दुखी होता है। और यह श्रमणों के लिए सर्वथा अनुचित होता है। किसी भी श्रमण या भिक्षु के लिए सोना चांदी स्वीकार करना अनुचित होता है। और जिस प्रकार शाक्य पुत्र तथागत बुद्ध इनका त्याग कर चुके हैं, ठीक उसी प्रकार हर भिक्षु या श्रमण को इनका त्याग कर देना चाहिए। और इतना ही नहीं, उसे केवल भिक्षा में प्राप्त भोजन व शरीर को ढकने के लिए वस्त्र केवल इसी में संतुष्ट रहना चाहिए, क्योंकि वास्तविक आवश्यकता तो केवल दो की ही है, जिसमें पहला है भोजन और दूसरा है शरीर को केवल मात्र सुरक्षा हेतु ढकना। तो केवल इन्हीं दो को ही स्वीकार करना चाहिए। केवल इसी को स्वीकार कर धर्म के मार्ग पर चलना चाहिए। और इसी का अनुकरण का निर्देश देते हुए बुद्ध दीघ निकाय के सामान्य फल सूत्र में कहते हैं, धर्म को सुनकर कोई भी गृहपति श्रद्धावान हो, घर बार त्याग कर प्रवज्जित हो जाता है और उनके द्वारा उपदिष्ट ब्रह्मचर्य का पालन करने में जुट जाता है।
इसमें पुष्ट होने के लिए वह शील का पालन करता है, इंद्रियों को वश में करता है, स्मृति और संप्रज्ञान बनाए रखता है और मात्र चीवर तथा पिंडपात से संतुष्ट रहता है। तो धर्म को सुनकर मात्र चीवर और पिंडपात से संतुष्ट होना, धर्म के मार्ग पर तथागत बुद्ध द्वारा दुख मुक्ति के मार्ग पर चलने के लिए अन्य निर्देशों के पालन के साथ केवल चीवर व पिंडपात में संतुष्ट रहना महत्वपूर्ण है। यहां पर चीवर का अर्थ है शरीर को ढकने का वस्त्र और पिंडपात का अर्थ है भिक्षा में प्राप्त भोजन। तो त्याग पारमी ही है जो संसारिक वस्तुओं का त्याग, तभी दुखों के नष्ट होने की प्रक्रिया की शुरुआत होती है। और इसी निर्देश में, इसी सूत्र में आगे बुद्ध कहते हैं कि तत्पश्चात वह किसी निर्जन स्थान पर जाकर पालथी मार, शरीर को सीधा रख मुख के इर्द गिर्द जागरूक हो ध्यानावस्थित होने का उपक्रम करता है और ऐसा करता हुआ अपने चित्त से पांचों निवरणों को दूर कर लेता है। ये निवरण दूर होते ही उसे अपने भीतर उत्तरोत्तर प्रमोद, प्रीति, प्रशप्ति और सुख की अनुभूति होने लगती है। इसके फलस्वरूप उसका चित्त समाहित होने लगता है। तो यहां पर त्याग पारमी ही है जिसके पालन से आगे चलकर प्रमोद, प्रीति, प्रशब्द जैसे सुखों की अनुभूति होती है। मगर इस सर्वोत्तम अनुभूतियों के लिए सांसारिक विषयों और चित्त मलों का त्याग करना होता है। जहां पर यदि कोई सांसारिक विषयों को ही सत्य मान उससे चिपका हो तो वह कब सांसारिक विषयों का त्याग करेगा और कैसे चित्त मलों को या आश्रमों को छोड़ेगा।
इन्हीं विषयों को कैसे छोड़े? इसी एक सुंदर प्रयास को तथागत बुद्ध मध्यम निकाय के सब्बास सुत्त में कहते हैं कि कैसे इनसे छुटकारा पाया जाए, कैसे इनका त्याग किया जाए। तो इसी सूत्र के अनुसार एक समय बुद्ध सावस्थी में अनाथ पिंडक के आराम जेतवन में विहार करते थे। वहां पर भिक्षुओं को सारे आश्रमों के सवर से संबंधित उपदेश दिया। बुद्ध ने आरंभ में ही स्पष्ट कर दिया कि मैं आश्रमों यानी चित्त मलों के क्षय के बारे में स्वयं जानते हुए, देखते हुए उपदेश देता हूं, बिना जाने बिना देखे नहीं। उन्होंने बतलाया कि मन का चिंतन दो प्रकार का होता है, यथार्थ और अयथार्थ। अयथार्थ चिंतन मनन से अनुत्पन्न आश्रय उत्पन्न होते हैं और उत्पन्न हुए आश्रय खूब बढ़ते हैं। यथार्थ चिंतन से अनुत्पन्न आश्रय उत्पन्न नहीं होते हैं और उत्पन्न हुए आश्रय नष्ट होते हैं। तो यहां पर बुद्ध स्वयं के अनुभव के आधार पर चित्त के मल या मन को दूषित करने वाले विषय को पहचानने वह उन पर चिंतन मनन के संदर्भ में दो प्रकार के परिणाम का उल्लेख करते हैं, जिसमें से पहला है अयथार्थ चिंतन मनन। मतलब वे चर्चाएं या बहस या विचार विमर्श जिन्हें तो किया जाता है, मगर उनके कारण ही मन को दूषित करने वाले दोष लगातार उत्पन्न होते हैं और उत्पन्न हुए दोष भी खूब बढ़ते हैं, जो पूरी तरह से मन को अशांत और बेचैन कर देते हैं। और दूसरा प्रयास, जिसे बुद्ध यथार्थ चिंतन कहते हैं, यानी मन द्वारा किए गए वे प्रयास, विचार विमर्श या चिंतन मनन जिनके कारण मन में दोष उत्पन्न नहीं होते हैं और मन में उत्पन्न हुए दोष भी नष्ट होते हैं और आंतरिक सुख, समाहित चित्त और शांत मन की अवस्थाएं फलित होती हैं। और इसी प्रकार के प्रयास में इसी सूत्र में बुद्ध आगे कहते हैं कि उन्होंने आश्रमों से छुटकारा पाने का उपाय बताया।
जिसमें पहला है दर्शन, अमनसिकरणीय धर्मों को मन में न करने और मनसिकरणीय धर्मों को मन में करने से भिक्षु यथार्थ चिंतन मनन करता है। यह दुख है, यह दुख का समुदय है, यह दुख का निरोध है, यह दुख का निरोध कराने वाला मार्ग या उपाय है। इससे तीन संयोजन बंधन नष्ट हो जाते हैं। पहला सत्काय दृष्टि, काया के भीतर किसी नित्य आत्मा का अस्तित्व स्वीकार करना। दूसरा है विचिकित्सा यानी संशय। तीसरा है शील व्रत परामर्श यानी शील एवं व्रत से शुद्धि प्राप्त करना। इसे कहते हैं दर्शन से आश्रमों का प्रहाण। तो तथागत बुद्ध के द्वारा बताया गया महत्वपूर्ण पड़ाव, जिसे सोतापन्ना की अवस्था कही जाती है, जिसमें पहला की चार आर्य सत्यों का बोध होता है और दूसरा उसके तीन संयोजन या बंधन नष्ट हो जाते हैं। यानी मानसिकरणीय धर्मों का चिंतन मनन करने से यह ज्ञात होता है कि चाहे हमारा जीवन हो, चाहे किसी का भी, सभी के जीवन में लगातार दुखों की श्रृंखलाएँ उत्पन्न होती रहती हैं और वह इस जीवन में उठने वाले दुखों को पहचान लेता है। वह यह स्वीकार कर लेता है कि दुख ही इस जीवन का मूल स्वभाव है। एक दुख को भोग कर रुके नहीं कि दूसरा दुख अपने चपेट में लेने के लिए तैयार रहता है। और यदि बुद्ध दृष्टि से देखें तो इन दुखों के कारण हैं और इनका निवारण भी करना होता है और इसमें अष्टांगिक मार्ग ही सहायता करता है। और दूसरा विषय जिसे सोतापन्न की अवस्था कही जाती है या जिसके तीन संयोजन या बंधन नष्ट हो जाते हैं और वे हैं, पहला सत्काय दृष्टि, यह काया किसी अमर आत्मा की वजह से है, इस भ्रम से दूर होना।
बल्कि इसका मूल है पांच स्कंद, रूप, वेदना, संज्ञा, संस्कार और विज्ञान। दूसरा है विचिकित्सा, यानी संशय, धर्म के प्रति संदेह, तथागत बुद्ध के मार्ग के प्रति संदेह, तथागत बुद्ध के प्रति संदेह। तो इस प्रकार के संदेह से छुटकारा पाना। और तीसरा है शील व्रत परामर्श, किसी प्रकार के व्यवहार या पूजा पाठ या व्रत अनुष्ठान से शुद्धि प्राप्त करना, इस प्रकार के अंधविश्वास से छुटकारा पाना। यह निसर्ग किसी ईश्वर की इच्छा या दया से नहीं चल रही है, या ईश्वर की पूजा पाठ से या व्रत से जीवन को बदला जाता है। इस प्रकार के मिथ्या बंधन से बाहर आना। यह प्रकृति अपने नियमों से चलायमान है और यह है प्रतीत्य समुत्पाद का नियम। जो इसे चला रहा है, इस प्रतीत्य समुत्पन्न को होते हुए, घटित होते हुए घटनाक्रमों को देखना। और फिर इसी सूत्र में बुद्ध दूसरे छुटकारे के संदर्भ में कहते हैं कि दूसरा है संवर ठीक से जानकर चक्षु, श्रोत, घ्राण, जिह्वा, काया एवं मन, इन छह इंद्रियों में संवर करने वाले को पीड़ाजनक और संतप्त करने वाले आश्रय उत्पन्न नहीं होते हैं। इसे कहते हैं संवर से आश्रयों का प्रहाण। तो संवर यानी छह इंद्रियां, आंख, कान, नाक, जीभ, शरीर और मन के मजे से या इस तृष्णा रूपी बंधन से बाहर आना। और तीसरा है इसमें प्रतिसेवन, जिसके संदर्भ में बुद्ध कहते हैं कि प्रतिसेवन ठीक से जानकर भिक्षु द्वारा चीवर का इतना मात्र सेवन करने से जिससे सर्दी, गर्मी, डंस, मच्छर, हवा, धूप, सरीसृप का प्रतिघात और शरीर का ढकना मात्र होता हो। और इसी प्रकार पिंडपात यानी भिक्षान, शयनासन, औषध का इतना मात्र उपयोग करने से जिससे भिक्षु की अपरिहार्य भौतिक आवश्यकताओं की ही पूर्ति होती हो, पीड़ाजनक और संतप्त करने वाले आश्रय उत्पन्न नहीं होते हैं। इसे कहते हैं प्रतिसेवन से आश्रयों का प्रहाण।
तो केवल चीवर या शरीर को ढकने का वस्त्र, जिससे सर्दी, गर्मी या मच्छरों इत्यादि से सुरक्षा मिले, पिंडपात यानी भोजन का दान, शयनासन और औषध का उतना ही प्रयोग जो जीवन के लिए आवश्यक हो, इसके अतिरिक्त अन्य संसारिक वस्तुओं को छोड़ देना। और फिर इसी क्रमांक में चौथे क्रमांक पर है अधिवासन। और इसके संदर्भ में बुद्ध कहते हैं, ठीक से जानकर भिक्षु द्वारा सर्दी, गर्मी, भूख, प्यास, डंस, मच्छर, हवा, धूप, सरीसृप के आघात को और शरीर पर उत्पन्न होने वाली विभिन्न प्रकार की दुखद संवेदनाओं को सहन करने का स्वभाव हो जाने पर पीड़ाजनक और संतृप्त करने वाले आश्रय उत्पन्न नहीं होते हैं, इसे कहते हैं अधिवासन से आश्रवों का प्रहाण। तो परिवेश के कारण उत्पन्न परिस्थितियाँ और उनसे उत्पन्न दुखों को सहज ही सहन करने की स्वाभाविक क्षमता का विकास, ताकि ये पीड़ा उत्पन्न ही ना हो। और इसी श्रृंखला में पाँचवें क्रमांक पर है परिवर्जन, जिसके संदर्भ में बुद्ध आगे कहते हैं कि ठीक से जानकर अनुचित आसन, अनुचित विचरण स्थान, बुरे मित्रों के सेवन को त्यागने से पीड़ाजनक और संतप्त करने वाले आश्रय उत्पन्न नहीं होते हैं। इसे कहते हैं परिवर्जन से आश्रयों का प्रहाण। तो वे संगत जो बुराई का कारण बने, ऐसे संगत को छोड़ देना। अनुचित या गलत स्थानों पर जाना, जहाँ पर बुराइयों की भरमार हो, गलत जगहों पर न बैठना, जहाँ का परिवेश अकुशल हो, इन्हें छोड़ देना, इनका त्याग कर देना, ताकि इनके द्वारा उत्पन्न होने वाले मन को दूषित करने वाले कारण समाप्त हो जाए। और छठा है विनोदन, जिसके संदर्भ में बुद्ध आगे कहते हैं, ठीक से जानकर उत्पन्न हुए काम वितर्क, व्यापाद वितर्क, विहिंसा वितर्क को दूर करने से पीड़ाजनक और संतप्त करने वाले आश्रय उत्पन्न नहीं होते हैं। इसे कहते हैं विनोदन से आश्रयों का प्रहाण।
तो विनोदन का अर्थ है इंद्रियों के काम सुख से उत्पन्न होने वाले विषय, द्रोह या व्यापात को उत्पन्न करने वाले विषय, हिंसात्मक भाव या वे विचार या परिस्थितियाँ जो उग्रता और हिंसा का कारण बने, इन्हें छोड़ देना चाहिए। और इसी श्रृंखला पर सातवें स्थान पर भावना के संदर्भ में बुद्ध कहते हैं कि ठीक से जानकर विवेक युक्त, विराग युक्त, निरोध युक्त मुक्ति परिणाम वाले स्मृति, धर्म विचय, वीर्य, प्रीति, प्रशब्द, समाधि एवं उपेक्षा संबोध्यांगों की भावना करने से पीड़ाजनक और संतप्त करने वाले आश्रय उत्पन्न नहीं होते हैं। इसे कहते हैं भावना से आश्रयों का प्रहाण। तो बोध्यंगों की भावना करने से जीवन में दुख या पीड़ा उत्पन्न करने वाले चित्त मलों का छूट जाना या उनका नष्ट हो जाना। और आगे बुद्ध इसी सूत्र में कहते हैं कि अंत में बुद्ध ने कहा कि इन उपायों का आश्रय लेने से जिस भिक्षु के आश्रय नष्ट हो जाते हैं, उसके बारे में कहा जाता है, यह भिक्षु सारे आश्रयों यानी सब बासों के समर से युक्त हो विहरता है। इसने तृष्णा को काट दिया है, संयोजन बंधन को काट दिया है। माना भी समय अभिमान के स्पष्ट ज्ञान से दुख का अंत कर दिया है। तो इस प्रकार दर्शन, संवर, प्रतिसेवन, अधिवासन, परिवर्जन, विनोदन और भावना से आश्रयों का प्रहाण या चित्त मलों का छूट जाना या इनका त्याग कर देना, यह नेखम्मा या त्याग पारमी है, जो तृष्णा को काटकर, संयोजन या बंधनों को हटाकर अभिमान के स्पष्ट ज्ञान के साथ अपने दुखों के अंत के मार्ग पर अग्रसर होता है। धन्यवाद।